गाइज अपने घर के अंदर लिटरली एक फायर ट्रक आ चुका है और फायर ट्रक ही नहीं बल्कि हम यहाँ पर कोई सी भी कार को चला सकते हैं। और ये देखो गाइज यहाँ पर कितने सारे गैस टैंक्स आ चुके हैं और अब हम इन सभी को ब्लास्ट करने वाले हैं। तो रेडी हो जाओ गाइज, अब बारी है रॉकेट लॉन्चर की। तो हेलो मैक्स आर्मी, आज के indian bikes driving 3D के एपिसोड के अंदर हम करने जा रहे हैं इसकी मिथ्स को कंफर्म या फिर बस। तो अपनी पहली मिथ है, अगर आप हमर कार और साइकिल में बैठोगे, फिर साइकिल को हमर कार से दूर लेकर जाओगे, फिर एफपीपी मोड करके एग्जिट लोगे और मोबाइल के अंदर आरजीएस टूल में लोड लिखोगे तो कंट्रोल ही कंट्रोल हो जाएगा, लेकिन एफपीपी मोड के अंदर ही लोड करना है। हैशटैग मैक्स आर्मी। अच्छा, तो मिथ के अकॉर्डिंग हमें सबसे पहले एक हमर कार को स्पॉन करनी है, फिर उसके पास हमें एक साइकिल को स्पॉन करना है, उसके बाद हमें इन दोनों के अंदर एक साथ बैठना है, फिर हमें साइकिल को इस हमर कार से दूर लेकर जाना है और उसके बाद हमें एफपीपी मोड के अंदर स्विच करना है और आरजीएस टूल के अंदर लिखना है लोड, तो अपनी स्क्रीन पर बहुत सारे कंट्रोल्स आ जाएंगे। तो गाइज आप इस ग्लिच को किसी भी तरह से कर सकते हो, क्योंकि अगर आपको पता होगा गाइज तो हमने इस ग्लिच को एक प्लेन और एक साइकिल के साथ भी ट्राई किया हुआ है। तो मैं यहाँ पर पहले एक थार को स्पॉन कर देता हूँ। ओके, अभी इसके पास एक साइकिल स्पॉन करता है, ठीक है। अभी हमें इन दोनों के अंदर एक साथ बैठना है और गाइस ध्यान रहे कि जब आप इन दोनों के अंदर साथ में बैठोगे और जब आप साइकिल को चलाओगे तो आपकी कार भी साइकिल के साथ साथ चलनी चाहिए, वरना ये ग्लिच काम नहीं करेगा। ओके, उसके बाद हमें साइकिल से नीचे उतर जाना है और फिर अपना फोन ओपन करके उसके अंदर हमें डबल वन टू जीरो यानी कि स्काईफॉल का चीट कोड एक्टिवेट करना है। और जैसे ही आप स्काईफॉल का चीट कोड एक्टिवेट करोगे तो आपकी स्क्रीन पर एक बहुत ही बड़ा ग्लिच हो जाएगा और आपको अपनी स्क्रीन पर बहुत सारे कंट्रोल बटन्स दिखने वाले हैं। और उसके बाद अगर आपको इस ग्लिच को हटाना है तो आप गेम को रीस्टार्ट कर सकते हो। और गाइस इस ट्रिक को आप लिटरली किसी भी व्हीकल के साथ ट्राई कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक हमर कार और साइकिल को स्पॉन कर दिया है और अब जैसे ही मैं इस साइकिल को आगे लेकर चलता हूँ तो अपने साथ साथ ये हमर कार भी चलने लग जाएगी। उसके बाद गाइस हमें एक बात का ध्यान और रखना है कि जब हम साइकिल से नीचे उतरते हैं तो हमें अपने कैरेक्टर का जो कैमरा एंगल होता है उसे भी जरूर से स्विच कर देना है कुछ इस तरह से। उसके बाद आपको फिर से स्काईफॉल का चीट कोड एक्टिवेट करना है और आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे बहुत सारे कंट्रोल बटन्स। और गाइस जब ये ग्लिच हो जाता है तब आप अपना फोन भी यूज कर सकते हो और थोड़े बहुत कंट्रोल्स को भी यूज कर सकते हो। और उसके बाद अगर आपको इस ग्लिच को हटाना है तो आपको बस गेम रीस्टार्ट कर देना है और आपका गेम फिर से रेडी हो जाएगा। और इसी के साथ ये मिथ होती है कंफर्म। अपनी अगली मिथ है, अगर हम जेसीबी के ऊपर स्कॉर्पियो क्लासिक को स्पॉन करेंगे तो मैजिक होगा। हैशटैग मैक्स आर्मी। अच्छा, तो पहले मैं यहाँ पर एक जेसीबी को स्पॉन कर देता हूँ, ठीक है। अब इसके ऊपर हमें स्पॉन करनी है एक स्कॉर्पियो क्लासिक जिसका चीट कोड है ट्रिपल थ्री। भाई साहब ये क्या हो रहा है यार, गाइस स्कॉर्पियो क्लासिक ने तो अपनी जेसीबी को ही उड़ा दिया है। ये कैसा मैजिक है भाई, एक कार जो कि जेसीबी के ऊपर खड़ी थी उसने एक इतनी भारी भरकम जेसीबी को बिना किसी मेहनत के आसमान के अंदर उड़ा दिया है। और ये देखो गाइस, मैं जितनी बार जेसीबी स्पॉन करके उसके ऊपर स्कॉर्पियो को स्पॉन कर रहा हूँ तो ये उतनी ही बार हवा के अंदर उड़ने लग रहा है। गाइस ये तो एक बहुत ही ज्यादा एपिक ग्लिच हो चुका है यहाँ पर और ये सच में एक मैजिक की तरह वर्क कर रहा है भाई। और गाइस ये देखो, ये लिटरली आसमान के अंदर थोड़ी सी दूर जाते ही गायब भी हो जा रहे हैं। ओके, अभी इसको एक बार ना एयरपोर्ट के सामने वाले रैम के नीचे स्पॉन करके देखते हैं कि भाई वहां से ये दोनों कैसे निकल पाएंगे।
तो फटाफट से चलते हैं उस रैम के नीचे और इन दोनों को वहाँ पर स्पॉन करके देखते हैं। ठीक है, अभी इन दोनों को स्पॉन करके देखते हैं यहाँ पर। और गाइज मैं यहाँ पर इसलिए आया हूँ क्योंकि जब हम यहाँ पर कोई भी कार को स्पॉन करते हैं, जैसे कि अगर हम इसके नीचे किसी भी मॉन्स्टर ट्रक को स्पॉन करते हैं तो वो मॉन्स्टर ट्रक बड़े आराम से यहाँ पर स्पॉन हो जाता है। वरना भाई पहले तो अपना मॉन्स्टर ट्रक आसमान के अंदर जाता है, उसके बाद वो नीचे आता है। तो चलो अभी फटाफट से यहाँ पर इन दोनों व्हीकल्स को स्पॉन करते हैं। और गाइज ये वर्क कर गया, यानी कि ये दोनों अब आसमान के अंदर नहीं उड़ सकते हैं। तो गाइज ये एक बहुत ही बढ़िया सा ग्लिच था एंड इसी के साथ ये मिथ होती है कंफर्म। अगली मिथ है, अगर आप हायाबुसा को ब्लू कलर करोगे तो उसका ब्लू कलर जो है वो चेंज होकर दूसरे ब्लू कलर में बदल जाएगा। तो ये रही अपनी हायाबुसा और गाइज आप देख सकते हो कि इस बाइक का जो ब्लू कलर है वो अभी थोड़ा लाइट ब्लू कलर है। और अब हम इसके कलर को ब्लू कलर के अंदर चेंज करेंगे और देखेंगे कि हमें किस तरह का नया ब्लू कलर मिलने वाला है। और हाँ गाइस, जैसे ही मैंने इस हायाबुसा का कलर चेंज किया तो पहले वाला ब्लू कलर था वो चेंज हो चुका है और इस बार ये ब्लू कलर थोड़ा डार्क हो चुका है। यानी कि पहले इस बाइक के ऊपर जो ब्लू कलर था वो थोड़ा लाइट था और जब हमने इसके ब्लू कलर को चेंज किया तो वो कलर डार्क ब्लू के अंदर चेंज हो चुका है। और गाइस हम इस ट्रिक को किसी भी व्हीकल के ऊपर ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर एक थार को स्पॉन कर दिया है और हम सबको पता है गाइस कि जब हम थार को स्पॉन करते हैं तो उसका कलर जो होता है वो रेड होता है, लेकिन जैसे ही मैंने इसके ऊपर फिर से रेड कलर पेंट किया तो इसका रेड कलर जो था वो लाइट रेड कलर के अंदर चेंज हो चुका है। और ऐसे ही अगर मैं इस रोल्स रॉयस का भी कलर चेंज करूं तो ये देखो गाइस, इसका भी रेड कलर जो था वो लाइट रेड कलर के अंदर बदल चुका है। और अगर हम इस ट्रक के व्हाइट कलर को फिर से व्हाइट करते हैं तो ये कुछ इस तरह से बदल जाता है। इस एटीवी का कलर आपको चेंज होता हुआ नहीं दिखेगा क्योंकि इसका कलर जो है वो ऑलरेडी लाइट रेड कलर में है। फिर आप सुपरा को भी अगर फिर से रेड कलर करोगे तो ये भी लाइट रेड कलर के अंदर बदल जाएगी। और सबसे बड़ा कलर के अंदर अगर आपको डिफरेंस देखना है तो आपको टार्जन कार को स्पॉन करना है और उसके बाद आपको इसके पर्पल कलर को वायलेट के अंदर चेंज कर देना है और कुछ इस तरह से इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। और उसके बाद आप इस कार को फिर से पर्पल कलर के अंदर पेंट नहीं कर पाओगे। और इसी ट्रिक को आप ट्रोन बाइक के साथ भी ट्राई कर सकते हो। तो ये मिथ होती है कंफर्म। अगली मिथ है आपको हॉर्स स्पॉन करना है, फिर ओल्ड हाउस पर जाना है, फिर घर के स्टेयर्स पर जाना है, फिर स्टेयर्स से नीचे उतरना है और फिर देखो मैजिक। ओके, तो सबसे पहले चलते हैं अपने ओल्ड हाउस और वहां पर जाकर हम एक हॉर्स को स्पॉन करेंगे। तो पहले फटाफट से अपने ओल्ड हाउस चलते हैं। ठीक है गाइस, तो हम आ चुके हैं अपने ओल्ड हाउस के पास और हमें एक हॉर्स को स्पॉन करके ये जो सीढ़ियां है इनके ऊपर लेकर जाना है और फिर हमें अपने हॉर्स से नीचे उतरना है। तो चलो हॉर्स को स्पॉन किया जाए। ओके, अभी इसको लेकर चलते हैं घर के अंदर वाली सीढ़ियों के ऊपर। ठीक है, हम सीढ़ियों के ऊपर आ चुके हैं और अब इस हॉर्स से नीचे उतरना है हमें। ओके, मुझे तो यहाँ पर कोई भी मैजिक होता हुआ नहीं दिख रहा है, तो एक बार और ट्राई करते हैं। भाई साहब ये क्या था यार। गाइस मैं जैसे ही इस हॉर्स से नीचे उतरा तो अपना बंदा भाई नीचे जाने की बजाय उल्टा ऊपर की तरफ जंप कर दिया है। ये देखो गाइस, मैं जैसे ही इन सीढ़ियों के ऊपर अपने हॉर्स से नीचे उतर रहा हूँ तो अपना बंदा बिना किसी वजह के बार बार ऊपर की तरफ जंप करने लग रहा है। तो ये मिथ होती है कंफर्म।
अगली मिथ है मेगा रैम्प के साइड में जाना है, फिर हॉर्स स्पॉन करना है, फिर हॉर्स वाले बटन एंड जंप वाले बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है, फिर देखो magic hashtag max army. Okay तो हम आ चुके हैं मेगा रैम्प के ऊपर और मैंने इन्फिनिटी हेल्थ चीट कोड को भी एक्टिवेट कर दिया है। तो अभी चलते हैं इस मेगा रैम्प की साइड पर और वहाँ पर जाकर पहले हॉर्स को स्पॉन करते हैं। ठीक है गाइस, मैंने हॉर्स को स्पॉन कर दिया है, तो अब मुझे जंप वाले बटन और हॉर्स पर बैठने वाले बटन दोनों को एक साथ प्रेस करना है। तो गाइस जैसे ही मैं इस हॉर्स पर बैठा तो अपने बंदे ने इस हॉर्स के ऊपर से जंप कर दिया है और मुझे लगता है गाइस कि अपना बंदा जो है वो लिटरली इन्फिनिटी वॉइड के अंदर गिर चुका है। और ये देखो गाइस, अब मैं इस हॉर्स को बिना किसी कैरेक्टर के चला पा रहा हूँ और अपना जो कैरेक्टर था वो भी गायब हो चुका है। ओके, इसको एक बार और ट्राई करके देखते हैं। ठीक है, अभी इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस करना है। और गाइस ये देखो, इस बार तो भाई पूरा ही अलग ग्लिच हो चुका है यहाँ पर। अपने बंदे की बॉडी को देखो गाइस, किस तरह से अपने बंदे की बॉडी ट्विस्ट हो चुकी है। ओके, अब ये क्या हो रहा है भाई, इस बार हम इन्फिनिटी वॉइड के अंदर आ चुके हैं और अपना हॉर्स जो है वो मैप के अंदर ही है। तो ये भी एक बहुत ही तगड़ा ग्लिच हो चुका है यहाँ पर। और गाइस मैं आपको एक छोटा सा और ग्लिच बताता हूँ। तो इसको करने के लिए आपको एक हॉर्स को स्पॉन करना है, फिर आपको अपने हॉर्स के साथ मेगा रैम से जंप लगाना है और जब आप मेगा रैम से जंप लगाओ तब आपको इमीडिएटली अपने हॉर्स से नीचे उतर जाना है और कुछ इस तरह से आपका हॉर्स जो है वो इन्फिनिटी वॉइड के अंदर चला जाएगा। और कभी कभार हो सकता है कि आपका बंदा भी आपके हॉर्स के साथ इन्फिनिटी वॉइड के अंदर गिर जाए। तो इसी के साथ ये मिथ होती है कंफर्म। अगली मिथ है न्यू हाउस के टीवी पर स्टिकी बॉम्ब लगाओ और देखो मैजिक। ठीक है, तो हम न्यू हाउस के अंदर ही है और ये रही अपनी टीवी। तो चलो इसके ऊपर स्टिकी बॉम्ब्स को प्लांट करके देखते हैं कि भाई क्या मैजिक होता है। ओके, स्टिकी बॉम्ब्स गायब हो चुका है, लेकिन भाई ये स्टिकी बॉम्ब आखिर गया कहां पर, एक बार देखना पड़ेगा। अरे यार, एक तो ये अपना बंदा किसी भी जगह पर चढ़ जाता है। ओके, तो ये रहा वो स्टिकी बॉम्ब, यानी कि अगर मैं इस टीवी के ऊपर जितने भी स्टिकी बॉम्ब्स को फेंकता हूँ तो ये सारे स्टिकी बॉम्ब जो है ये टीवी के पीछे की तरफ चले जाएंगे। और गाइस ये देखना, ऐसा लग रहा है कि जैसे कि ये टीवी इन सारे स्टिकी बॉम्ब्स को एब्जॉर्ब कर रही हो। और अगर अब मैं इस टीवी के ऊपर चढ़ने की कोशिश करता हूँ तो ये सारे स्टिकी बॉम्ब्स अपने बंदे के ऊपर कुछ इस तरह से चिपक जाएंगे। तो ये मिथ होती है कंफर्म। अगली मिथ है डबल थ्री डबल थ्री वाली लैम्बोर्गिनी को ओल्ड हाउस के पास लेकर जाओ तो लैम्बोर्गिनी के टायर जमीन के अंदर होंगे। तो चलो गाइस फटाफट से अपनी लैम्बोर्गिनी को अपने ओल्ड हाउस के पास लेकर चलते हैं और देखते हैं कि क्या इसके टायर जो है वो हमें जमीन के नीचे दिखेंगे या फिर ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। तो गाइस हम आ चुके हैं अपने ओल्ड हाउस के एकदम सामने की तरफ और मैंने अपनी कार को सामने की तरफ और पीछे की तरफ घुमाकर देख लिया है। और गाइस आप भी देख सकते हो कि इस कार के जो टायर्स है वो जमीन के नीचे जाते हुए मुझे नहीं दिख रहा है। एक बार इसी कार को अपने ओल्ड हाउस के अंदर की तरफ स्पॉन करके देखते हैं। और नहीं गाइस ये देखो, इसके जो टायर्स है वो अभी भी फ्लोर के ऊपर ही है। और अगर हम इस कार के टायर्स को नीचे की तरफ खड़ी हुई उस कार के टायर्स को देखते हैं तो हमें ज्यादा डिफरेंस दिखाई नहीं देगा। एक बार इस वाली कार को इस स्विमिंग पूल के अंदर लेकर चलते हैं। और हाँ गाइस, जैसे ही मैंने इस कार को स्विमिंग पूल के अंदर चलाया तो इसके चारों टायर जो है वो स्विमिंग पूल के अंदर की तरफ जा चुके हैं। और अब अगर मैं इस कार को इस स्विमिंग पूल से बाहर निकालता हूं तो कुछ इस तरह से इसके टायर्स फिर से फ्लोर के ऊपर आ जाता है। तो ये मिथ होती है कंफर्म।
अगली मिथ है ट्रेन और डायनासोर दोनों में एक साथ बैठो, फिर किसी भी एनपीसी के पास जाओ और देखो मैजिक। तो पहले जल्दी से ट्रेन स्टेशन चलते हैं और वहाँ पर जाकर एक वेलोसिरैप्टर को स्पॉन करते हैं और फिर हम ट्रेन और वेलोसिरैप्टर दोनों के अंदर एक साथ बैठेंगे और देखेंगे कि भाई क्या मैजिक होता है। तो गाइज हम आ चुके हैं ट्रेन स्टेशन पर और अभी मैं फटाफट से इस ट्रेन के पास में एक वेलोसिरैप्टर को स्पॉन कर देता हूँ। ओके, अभी मुझे इन दोनों के अंदर बैठने वाले बटन को एक साथ प्रेस करना है, तो जल्दी से इन दोनों के अंदर एक साथ बैठ कर देखते हैं। भाई अपना बंदा कहाँ चला गया? ओके, तो यहाँ पर एक बहुत ही अजीब सा ग्लिच हो चुका है गाइज। और पहले तो मैंने सोचा कि भाई अपना बंदा गायब हो चुका है, फिर जैसे ही मैंने इस वेलोसिरैप्टर को पीछे किया तो फिर पता चला कि भाई अपना बंदा गायब नहीं हुआ है, बल्कि ये इस वेलोसिरैप्टर की नेक के ऊपर बैठ चुका है। ओके, तो अभी हमें इस वेलोसिरैप्टर को किसी भी एनपीसी के पास लेकर जाना है, तो देखते हैं कि क्या होता है। भाई साहब ये वेलोसिरैप्टर तो भाई एनपीसी को मार रहा है यार, और अपना बंदा आगे होने की वजह से भाई ऐसा लग रहा है जैसे कि एनपीसी को वेलोसिरैप्टर नहीं बल्कि अपना बंदा मार रहा हो। ये देखो गाइस, एक तो अपना बंदा एक बहुत ही अजीब तरीके से इस वेलोसिरैप्टर के ऊपर बैठ चुका है और साथ ही जब मैं इस वेलोसिरैप्टर को किसी भी एनपीसी के पास लेकर जा रहा हूँ तो ये वेलोसिरैप्टर बिना किसी प्रॉब्लम के इन सारे ही एनपीसी को मारते जा रहा है। तो गाइस मैंने यहाँ पर ज़ॉम्बीज को भी स्पॉन कर दिया है और वैसे तो अपना ग्लिच खत्म हो चुका है, लेकिन अभी भी अपना वेलोसिरैप्टर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। इसके सामने जितनी भी ज़ॉम्बीज आ रही है ये उन सारे ही ज़ॉम्बीज को बड़े आराम से मारे जा रहा है और इसी के साथ ये मिथ होती है कंफर्म। अगली मिथ है गाड़ी का दरवाजा तोड़ दो फिर भी प्लेयर दरवाजा खोलने की एक्टिंग करेगा। तो इस मिथ को कंफर्म करने के लिए हमें सबसे पहले एक कार को स्पॉन करना होगा और फिर हमें उस कार के सारे दरवाजों को तोड़ना पड़ेगा ताकि हम इस मिथ को सही से परफॉर्म कर सके। तो मैंने हमर कार को ले लिया है और अभी मैं सीधा जा रहा हूँ एयरपोर्ट के सामने वाले रैंप के ऊपर ताकि मैं इस हमर कार को उस रैंप से नीचे जंप करा सकूँ और इस कार के सारे दरवाजों को तोड़ सकूँ। तो गाइस अपनी कार ने एक बहुत ही बढ़िया सा जंप ले लिया है, अब बस ये नीचे गिरते ही डैमेज हो जाए। भाई ये कार इतनी ज्यादा ऊपर से इस ग्राउंड के ऊपर गिरी, लेकिन फिर भी इस कार का एक भी दरवाजा नहीं टूटा। तो इसको वापस लेकर चलते हैं रैंप के ऊपर और इस बार देखते हैं कि क्या इसके दरवाजे टूटेंगे या फिर नहीं। ओके, इस कार की सारी विंडोज टूट चुकी है, लेकिन भाई ये क्या, अपनी कार के साथ एक बहुत ही खतरनाक सा ग्लिच हो चुका है और अपनी कार इस फेंस के नीचे फंस चुकी है। एक बार इस कार से बाहर निकल कर देखते हैं, क्या पता भाई अपने बाहर निकलने की वजह से ये कार भी इस ग्लिच से बाहर आ जाए। और नहीं गाइस, ये कार तो बुरी तरह से इस फेंस के नीचे अटक चुकी है, तो हमें इसे एक बार और ट्राई करना पड़ेगा। ठीक है गाइस, इस बार कैसे भी करके मुझे इस कार की सारी ही विंडोज को तोड़ना है। तो मैंने यहाँ से एक बार फिर से कार के साथ जंप लगा दिया है और अब देखते हैं कि क्या इसकी विंडोज टूटेगी या फिर नहीं। तो फाइनली गाइज इस कार की सारी ही विंडोज टूट चुकी हैं और अब बारी है इस मिथ को परफॉर्म करने की। तो चलो कार के अंदर बैठा जाए। भाई ये क्या कर रहा है अपना बंदा? यहाँ पर गाइस एक भी दरवाजा नहीं है गाड़ी का, लेकिन फिर भी अपना बंदा पता नहीं कौन सा इनविजिबल डोर खोल के इस कार के अंदर बैठ रहा है। ये देखो गाइस, यहाँ पर कोई भी दरवाजा नहीं है, फिर भी अपना बंदा एक दरवाजे को खोलने वाली एक्टिंग कर रहा है। तो ये मिथ होती है कंफर्म।
अगली मिथ है, अगर आप वन टू वन टू वाले ट्रक के अंदर देखोगे तो उसके अंदर दो फोन मिलेंगे। तो गाइज आज देख लेते हैं कि ट्रक के अंदर क्या सच में हमें फोन पड़े हुए मिलेंगे या फिर नहीं, क्योंकि गाइज इस मिथ को ट्राई करने के लिए काफी सारे कमेंट्स आ रहे थे और मुझे भी देखना था कि भाई क्या सच में हमें ट्रक के अंदर कोई फोन पड़े हुए मिलेंगे या फिर ये मिथ बस्ट हो जाएगी। तो चलो अब यहाँ पर मैं फटाफट से एक नॉर्मल ट्रक और एक ट्रक विद ट्रेलर को स्पॉन कर देता हूँ, क्योंकि हम दोनों ही ट्रक्स के अंदर बैठकर देखने वाले हैं कि वो फोन्स हमें कहाँ पर मिलेंगे। ओके, पहले हम नॉर्मल ट्रक के अंदर बैठकर देखते हैं। और हाँ गाइज, यहाँ पर एक नहीं बल्कि दो फोन्स पड़े हुए हैं और पहले तो मुझे लगा कि यहाँ पर सिर्फ एक ही फोन पड़ा हुआ है और ये जो दूसरा फोन हमें दिख रहा है, मैंने सोचा कि ये कोई फोन नहीं है बल्कि ये एक जीपीएस ट्रैकर है, लेकिन मैं गलत था और यहाँ पर हमें दो फोन मिल जाता है और साथ ही अपने बंदे के सामने की तरफ हमें एक कॉफी का कप भी मिल जाता है। तो गाइज अब बारी है ट्रक विद ट्रेलर को अंदर से देखने की, तो इस ट्रक को यहीं पर रोकते हैं और चलते हैं दूसरे ट्रक के अंदर उसके इंटीरियर को देखने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर भी हमें सेम इंटीरियर ही मिलता है जैसे कि हमें उस नॉर्मल ट्रक के अंदर देखने को मिल रहा था। बाकी इस ट्रक के अंदर ज्यादा कुछ नया देखने को नहीं मिलता है, लेकिन इसी के साथ ये मिथ होती है कंफर्म। ऑलराइट गाइस, अब बारी आ चुकी है उस ट्रिक की जिसको करने के बाद आप अपने न्यू हाउस के अंदर कोई सा भी व्हीकल स्पॉन कर सकते हो। तो इस ट्रिक को करना बहुत ही ज्यादा ईजी है, आपको बस अपने घर के नीचे खड़े हो जाना है और जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एक फायर ट्रक का चीट कोड एक्टिवेट कर देता हूँ। तो गाइस जैसे ही आप किसी भी व्हीकल का चीट कोड एक्टिवेट कर देते हो तो उसके बाद आपको जाना है अपने घर के सेकंड फ्लोर पर। तो चलो गाइस मैं आपको एक मैजिक बताता हूँ। ठीक है, अब देखना गाइस, भाई साहब अपने घर के अंदर लिटरली हमने एक फायर ट्रक को स्पॉन कर दिया है। इस फायर ट्रक को हम बड़े आराम से चला भी सकते हैं, लेकिन हाँ हम इस फायर ट्रक को सेकंड फ्लोर पर नहीं ले जा सकते क्योंकि ये फायर ट्रक यहाँ से नहीं निकल सकता इसकी साइज की वजह से। उसके बाद जैसे कि मैं यहाँ पर खड़े होकर अगर एक थार का चीट कोड एक्टिवेट करता हूँ और उसके बाद अगर मैं सेकंड फ्लोर पर जाऊं तो ये देखो गाइस, अपने हाउस के सेकंड फ्लोर पर लिटरली एक थार स्पॉन हो चुकी है और अब हम इस थार को सेकंड रूम के अंदर भी लेकर जा सकते हैं। और ये आ गए हम इस सेकंड रूम के अंदर। अब यहाँ से हम बड़े आराम से बाहर भी निकल सकते हैं कुछ इस तरह से। और गाइस आप चाहो तो यहाँ पर कोई सा भी व्हीकल स्पॉन कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर इस बार एक जेसीबी को भी स्पॉन कर दिया है, लेकिन यहाँ से आप इस जेसीबी को बाहर नहीं निकाल सकते। और गाइस ये तो थे कुछ व्हीकल जिनको हमने स्पॉन किया, लेकिन आप यहाँ पर बहुत कुछ और भी स्पॉन कर सकते हो, जैसे कि इतने सारे गैस टैंक्स। और ये गैस टैंक्स बहुत सारे हैं। अपना बंदा लिटरली इन गैस टैंक्स के ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहा है जब हम अपने बंदे को इन गैस टैंक्स के पास लेकर जाते हैं। तो चलो गाइस अब बारी आ चुकी है इन सारे गैस टैंक्स को फोड़ने की। तो मैंने रॉकेट लॉन्चर निकाल दिया है और अब करते हैं इन सारे ही गैस टैंक्स के ऊपर फायर। ओके, मुझे लगता है कि मैंने यहाँ पर एक बहुत बड़ी गलती कर दी है और वो ये है कि भाई मैंने इन्फिनिटी हेल्थ चीट कोड को एक्टिवेट ही नहीं किया था और उसकी वजह से अपना बंदा भी मर चुका है। ठीक है गाइस, इस बार मैंने इन्फिनिटी हेल्थ चीट कोड को एक्टिवेट कर दिया है। तो चलते हैं फटाफट से सेकंड फ्लोर पर। तो गाइस यहाँ पर मैंने फिर से काफी सारे गैस टैंक्स को स्पॉन कर दिया है और अब बिना टाइम वेस्ट किए सीधा ही इन सारे गैस टैंक्स के ऊपर फायर करता है।
भाई साहब, इस बार तो इन सारे गैस टैंक्स ने अपने बंदे को लिटरली इन्फिनिटी वॉइड के एंड तक पहुँचा दिया है। तो मुझे लगता है गाइस कि इतने सारे गैस टैंक्स को स्पॉन करना भी सही नहीं है, वरना ऐसे तो भाई हम बार बार आसमान में ही उड़ते रहेंगे। ओके तो इस बार मैंने ज़्यादा गैस टैंक्स को स्पॉन नहीं किया है तो अभी इनको ब्लास्ट करके देखते हैं कि इस बार अपने बंदे के साथ क्या होने वाला है। ओके फ़िलहाल तो कुछ नहीं हो रहा है। भाई साहब, ये क्या हो गया यार? गाइस जैसे ही मैंने इन सारे गैस टैंक्स के ऊपर फायर किया तो पहले तो कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही ये सारे गैस टैंक्स ब्लास्ट हुए तो अपना बंदा इतनी ज़ोर से अपने घर की दीवार से टकराया कि ये अब इस दीवार के अंदर ही अटक चुका है। ये देखो गाइस अपने बंदे की बॉडी किस तरह से जेली की तरह एक्ट कर रही है। तो आप भी इस तरह से काफ़ी सारे गैस टैंक्स को स्पॉन करके इस ग्लिच को एंजॉय कर सकते हो। ऑलराइट गाइस तो ये थी आपकी दी हुई कुछ बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार and amazing myths in Indian bikes driving three and I hope कि आपको वीडियो के अंदर बहुत मज़ा आया होगा एंड आपने वीडियो को भी लाइक कर दिया होगा। एंड अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। और गाइज़ अगर आपको एक बहुत ही बड़े सीक्रेट के बारे में जानना है, जो कि इस रैम के अंदर छुपा हुआ है तो ये जो आपकी स्क्रीन पर वीडियो आ रही है, इसके ऊपर क्लिक करो अभी के अभी वो सारे Top Secret Places के बारे में जान लो। बाकी मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Till then take care and thank you very much for watching.